लगातार सुर्खियों में रहने वाला नगर पालिका कटघोरा एक बार फिर से अपने कार्य के लिए सुर्खियाँ बटोर रहा है। ताजा मामला नगर पालिका कटघोरा में आईडीएसएमटी योजना अंतर्गत निर्मित व्यावसायिक परिसर का है, जिसमें बने दर्जनों व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स स्विमिंग पूल बन गए हैं और दुकानों के सामने रखे सामान उसमें तैरने लगे हैं। इस तस्वीर को गौर से देखिए। यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, यह तस्वीर है नगर पालिका कटघोरा में बनी व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स की। इस व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स के नीचे भूतल में बनी दुकानों के सामने किस तरह से पानी भरा हुआ है और कैसे इस पानी में दुकान के सामने रखे सामान तैरते हुए नजर आ रहे हैं। कटघोरा भले ही नगर पंचायत से नगर पालिका का सफर तय कर लिया है, लेकिन शहर में किया गया विकास अब विनाश में तब्दील होने लगा है। नगर पालिका कटघोरा द्वारा जनहित के कार्यों को ध्यान में रखते हुए कार्य जरूर किया गया है, लेकिन जिम्मेदारों की स्वेच्छाचारिता और भ्रष्टाचार रूपी दीमक ने इसे खोखला कर दिया है। इसका प्रत्यक्ष उदाहरण आईडीएसएमटी योजना अंतर्गत व्यापारियों के लिए बनाया गया व्यावसायिक परिसर है, जिसका लोकार्पण 19 नवंबर 2007 को तत्कालीन नगरीय प्रशासन मंत्री अमर अग्रवाल के कर कमलों से कराया गया था, जिसे वर्तमान में गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स के नाम से जाना जाता है। इस व्यावसायिक परिसर का निर्माण शुरू से ही गलत किया गया है, जिसके कारण निर्माण होने के बाद से लेकर अभी तक हर साल व्यापारियों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। हर साल बारिश के मौसम में इस व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स के भूतल में बनाए गए सभी दुकानों में पानी भर जाता है। पानी का स्तर घुटनों से भी ऊपर होता है, जिसके कारण तीन से चार महीने तक इन दुकानों को बंद करना पड़ता है। इस बार भी बारिश में कटघोरा नगर पालिका का यह व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स अछूता नहीं रहा। लगातार चार दिनों से हुई बारिश ने कटघोरा नगर पालिका को अपने जद में ले लिया। बरसात का पानी गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स में पूरी तरह से भर गया है। इससे व्यापारियों को मानसिक एवं आर्थिक नुकसान हो रहा है, जिससे व्यापारी काफ़ी परेशान हैं। सूत्रों की माने तो जब से गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स का निर्माण हुआ है, तब से यह समस्या व्यापारियों के सामने बनी हुई है। व्यापारियों के बताए अनुसार इस समस्या की शिकायत नगर पालिका के मुख्य कार्यपालन अधिकारी को कई बार किया गया है। साथ ही जिम्मेदार स्थानीय जनप्रतिनिधियों को भी इस समस्या से अवगत कराया जा चुका है। बावजूद जिम्मेदार अधिकारी एवं जनप्रतिनिधि इस समस्या का समाधान आज तक नहीं निकाल पाए हैं। जिस तरह गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स का इंजीनियर द्वारा नक्शा बनाया गया है, उस पर भी सवाल उठने लगा है और सवाल उठना लाजमी भी है। स्थानीय लोगों की माने तो गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स मुख्य सड़क से निचले स्तर में बनाया गया है, जिससे पानी की निकासी सही रूप से नहीं हो पा रही है। यही कारण है कि हर साल बारिश में दुकानदारों को इस समस्या का सामना करना पड़ता है।
गुरुद्वारा कॉम्प्लेक्स में जिस तरह हर साल भूतल में बनी दुकानों में पानी का भराव हो रहा है, उससे कहीं न कहीं दुकानों की नींव भी कमजोर हो रही है। नींव कमजोर होने के कारण कभी भी बड़ी दुर्घटना होने की आशंका भी जताई जा रही है। समय रहते समस्या का निराकरण नहीं होने से कोई भी बड़ी दुर्घटना घट सकती है। अब देखना होगा कि इस समस्या का समाधान जिम्मेदार कब तक निकाल पाते हैं। Bureau report, BNA twenty four news, Korba.